Hello everyone, good morning all of you. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। I hope doing great. Today video video it very important. So हम इट का यूज कैसे करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल सात बजे हैं, आठ बजे हैं, आज बहुत वर्षा होगी, आज बादल छाया हुआ है, तो हम इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? तो इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे तो इट का यूज करते हैं। तो इट का यूज हम कई प्रकार से करते हैं। जैसे इट का यूज हम कई प्रकार से करते हैं। फर्स्ट यूज हमारा होता है टाइम। जब हम टाइम बताते हैं, टाइम का मतलब होता है समय। जब हम समय बताते हैं तब हम यूज इट का करते हैं। दूसरा नंबर नंबर पर आता है सीजन। सीजन का मतलब होता है, हम हिंदी में बोलते हैं मौसम। जब हम मौसम की बात बताएंगे वहाँ पे हम इट लगाएंगे। फॉर एग्जांपल जैसे विंटर, समर, रैनी सीजन्स, ये सारे हमारे क्या हैं, सीजन्स हैं, मौसम होते हैं। नेक्स्ट आता है अगर हम इट से यूज करते हैं तो डे मंथ के आधार कौन सा मंथ चलता है, जब हम मंथ बताते हैं तब हम यूज करते हैं। मंथ मतलब महीना, हिंदी में हम क्या बोलते हैं, महीना बोलते हैं। तो जब हम इन सब को यूज करते हैं तो हम इट इसको यूज करने से पहले इसका कोई सब्जेक्ट तो होता नहीं है, तो इसलिए हम इट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? इट का यूज, इट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं। जैसे मान लीजिएगा सात बजे हैं, it is seven o'clock. क्या बोलेंगे? It is a seven o'clock. चाहे हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो, अगर इट जो है ये तो सिंगुलर ही होता है। इट हमारा क्या आता है? इट हमारा सिंगुलर होता है। क्या होता है? सिंगुलर होता है। इसलिए हम अगर प्रेजेंट की बात करेंगे, अगर हम प्रेजेंट की बात करेंगे तो वहाँ पे हम इज लगाएंगे। क्या लगाएंगे? इज लगाएंगे। अगर पास्ट की बात करेंगे तो हम वहाँ पे वॉज लगाएंगे। क्या लगाएंगे? वॉज लगाएंगे, ना कि वर लगाएंगे और ना आर लगाएंगे, क्योंकि हम इट हमारा जो हो, इट जो है वो सिंगुलर होता है। इट हमारा सिंगुलर होता है, इसका मतलब यह होता है, यह किसी निर्जीव वस्तु के लिए यूज होता है। यह जो है किसी निर्जीव वस्तु के लिए, बिना जीव जिसमें जान नहीं होती है, उसके लिए हम इट का प्रयोग करते हैं। सो दोस्तों, हमने इट का प्रयोग तीन प्रकार से देखा है। टाइम बताएंगे तो इट लगाएंगे, सीजन बताएंगे तो भी इट लगाएंगे, अगर मंथ बताते हैं तो भी हम इट लगाते हैं। इन सब के जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल्स, आज बादल छाया हुआ है, आज बादल छाया हुआ है, एग्जाम्पल है हमारा, आज बादल छाया हुआ है, छाया हुआ है। तो आइए टुडे की बात हो रही है ना, आज आज बादल छाया हुआ है, तो यहाँ पे हमें कोई सब्जेक्ट तो दिख नहीं रहा कि यहाँ पे कोई सब्जेक्ट है। जब सब्जेक्ट नहीं है तो हम इट का यूज करेंगे। इट का यूज कैसे? It helping verb हमारी क्या है? इज, क्योंकि प्रेजेंट की बात है। Is fog का मतलब होता है छाया, बादल छाया, बादल जो होता है ना, तो फॉगी, फॉगी ये हुआ, क्या हुआ? फॉ फॉगी, सॉरी फॉगी, ये हुआ फॉगी टुडे। फॉगी देखिए, फॉगी अगर हम कोहरा की बात करेंगे, क्या बोलेंगे? कोहरा, ये कोहरा के लिए यूज होता है। अगर बादल छाया की बात करेंगे, जो बादल छाया होता है उसके लिए हम क्लाउडी यूज करते हैं। क्या करते हैं? क्लाउडी। क्या होता है? क्लाउडी। क्लाउड का मतलब होता है बादल। डी वाई अगर वाई लगाएंगे तो ये एडजेक्टिव बन जाता है, इसलिए बादल छाया हुआ है। कोहरा के लिए हम फॉग फॉगी यूज करते हैं। देखो कोहरा जो होगा, कोहरा है तो इसके लिए हम फॉग, क्या लिखते हैं? फॉगी। अगर बादल छाया हुआ है, बादल छाया हुआ है, क्या है? बादल छाया हुआ है, इसके लिए हम या क्या यूज करेंगे? क्लाउडी। क्या यूज करेंगे? क्लाउडी। क्लाउडी का मतलब होता है बादल छाया हुआ है, और कोहरा है तो क्या बोलेंगे? फॉगी। तो it is a foggy today, आज कोहरा छाया हुआ है। अब हम बोल रहे हैं बादल छाया हुआ है, तो it is a cloudy today. क्या बोलेंगे? Cloudy today, cloudy today. तो हमारा सेंटेंस है, जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा सात बजे हैं, सात बजे हैं, मतलब कि यहाँ पे इट से यूज करेंगे क्योंकि टाइम बता रहा है। तो it is seven o'clock, seven o'clock. Next sentence है हमारा सवा चार बजे हैं, सवा चार बजे हैं, मतलब क्या हो रहा है कि मतलब चार बजकर पंद्रह मिनट, टाइम बता रहा है चार बजकर पंद्रह मिनट, चार बजकर पंद्रह मिनट हो गए हैं। क्या हो गए? मिनट हो गए हैं। इसका मतलब पंद्रह मिनट पास पास गया ना, पास्ट हो गया। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे? फोर, देखो it is, it is quarter, Quarter past to four, ये हुआ। It is a quarter past to four. Quarter जो पंद्रह मिनट होता है, ये पंद्रह मिनट को हम क्या बोलते हैं? क्वार्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वार्टर। तो पास हो गया ना, पास्ट हो गया, क्वार्टर फोर, टू नहीं लगेगा, sorry, quarter four. It is a quarter past four. Next sentence है हमारा, आज बादल छाया हुआ है। आज बादल छाया हुआ, हमने बताया था कि अगर कोहरा होगा तो उसके लिए हम फॉग का यूज, फॉगी का यूज करेंगे। अगर बादल छाया हुआ है तो उसके लिए हम क्लाउडी का यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? क्लाउडी। क्लाउडी का मतलब होता है बादल छाया, फॉगी का मतलब होता है कोहरा। तो आज बादल छाया हुआ है तो हम लिखेंगे इट इज क्या हुआ? Cloud, cloudy today, cloudy today. Next sentence है हमारा, आज वर्षा का दिन है। आज वर्षा का दिन है। फिर यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब हमको इट से यूज करना है। किससे यूज करना है? It. It is rainy day today, rainy day today. देखो जब हम जो वोकैब है हमारी, जैसे क्या हो गया, वर्षा है, वर्षा को हम क्या बोलते हैं? रैन। अगर जब वर्षा हो रही है तो वहाँ पे हम रैनी बोलते, क्या बोलेंगे? रैनी। ये रैनी है, वाई है, रैनी। वर्षा का दिन है मतलब बारिश हो रही है। जब हम कोहरा को बोलेंगे, कोहरा, तो वहाँ पे फॉग होता है। अगर कोहरा छा गया है, जैसे कोहरा छा गया तो वहाँ पे हम फॉगी बोलेंगे, ठीक है। अगर बादल होता है, देखो बादल को हम क्या बोलते हैं? बादल को हम इंग्लिश में क्लाउड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्लाउड। अगर बादल छाया हुआ है तो वहाँ पे हम क्लाउडी कर देंगे। ये एडजेक्टिव बताता है हमारा, क्या बताता है? एडजेक्टिव। ये एडजेक्टिव बताता है। वाई जोड़ के हम एडजेक्टिव बना लेते हैं। जैसे कि नहीं, ये एक फॉर एग्जांपल्स है, फूल का मतलब क्या होता है? फूल का मतलब होता है मूर्ख।
फूल का मतलब होता है मूर्ख। अगर हम मूर्ख व्यक्ति किसी के एडजेक्टिव बताएंगे, उसकी उसकी कैपेसिटी है, मूर्खता वाली कैपेसिटी है, उसको बताएंगे तो हम क्या बोलेंगे? फुलिश बोलेंगे। क्या बोलेंगे? फुलिश, मतलब वह मूर्ख है, डेफिनेट मूर्ख है, ना कि कोई मतलब आशा नहीं किया जाता, डेफिनेट की बात बोलते, डेफिनेटली वो मूर्ख है, ये बता रहा है फुलिश। I hope video पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.